Awakening with Brahma Kumaris.
Om Shanti. Awakening with Brahma Kumaris में आज फिर आपके साथ हैं। Mind Matters इस श्रृंखला में अब हम उस पड़ाव पर पहुंचे हैं जब हम स्पेसिफिक बीमारियों के बारे में बात कर रहे हैं। जो मेंटल इलनेस है वो आज इतना बड़ा मुद्दा बन गई है पूरी सोसाइटी में, लेकिन क्या है समाधान और किस तरह अगर उन पर रोक नहीं लगाई तो वो हमारे लिए मुश्किल का कारण बन सकती है। बातचीत करने के लिए हर बार की तरह हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी और जाने माने मनोचिकित्सक डॉक्टर अवधेश शर्मा। आप दोनों का स्वागत। Om Shanti.
Om Shanti.
Om Shanti.
Sister Shivani, आपसे शुरू करते हैं। पिछली कड़ी में हमने बात की थी एंग्जाइटी की। चिंता जो है बार बार कहा जाता है चिता समान, और डॉक्टर अवधेश ने कहा भी था कि अगर इस पर हम कंट्रोल नहीं करते तो हमारे को किसी न किसी बीमारी की तरफ जा सकते हैं, और सिर्फ मानसिक ही नहीं शरीर पर भी उसके असर की बात थी। और कहा गया था कि अगर स्पिरिचुअल लाइफस्टाइल को थोड़ा सा अपनाते हैं तो चिंता को हटाया जा सकता है। हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स आए हैं, लोग बार बार बात कर रहे हैं चिंता हमारे जीवन का हिस्सा है, हम इसे नहीं मिटा पा सकते हैं। अगर नहीं मिटाया तो प्रॉब्लम है। कैसे अपने आप को समझाना चाहिए कि इससे बाहर निकलना है, इसे विशियस सर्कल जिसमें हम फंस गए हैं।
सबसे पहले जैसे आपने कहा चिंता हमारे जीवन का हिस्सा है, नहीं, चिंता हमारा जीवन का वो हिस्सा है जो हमने चूज़ किया हुआ है। We choosing to live that life. It's like if I don't take care of myself physically, तो फिर कमज़ोरी मेरे जीवन का हिस्सा है, लेकिन it doesn't mean कि मुझे पूरे जीवन फिर कमज़ोर रहना है। It just means कि अगर आज से ध्यान रखना शुरू कर दिया, then I'm only going to get stronger and stronger and stronger. So same with the mind. इस मन को बहुत समय से दौड़ाते गए दौड़ाते गए, continuous. You see, where do we rest? मन को रेस्ट नहीं मिलता। हमने कहा आजकल जीवन बहुत फास्ट हो गई है, you know everybody says बड़ी फास्ट लाइफ हो गई है, लेकिन फास्ट लाइफ के साथ फास्ट माइंड भी तो हो गया। जब लाइफ थोड़ी ईजी थी, स्लो थी, तो माइंड भी ईजी और स्लो था। आज फास्ट लाइफ, ये इसके, इवन फॉर चिल्ड्रन, सिर्फ स्कूल नहीं, फिर उसके बाद ये everything so fast, mind also very fast, rest period नहीं, एंड फिर जितने ज़्यादा चैलेंजेस उतनी ज़्यादा नेगेटिव थिंकिंग भी आने लगी। तो थोड़ा सा अगर फिर से वापस उस माइंड को ईज डाउन करने के लिए हम छोटे छोटे प्रयास शुरू करें, और अगर वो आप देखें वो भी आज हम करना शुरू कर दिया है। इस 10-20 इयर्स में अगर चैलेंजेस बहुत बड़े हैं तो पिछले 10 सालों में रिलैक्सेशन, meditation, वेलबींग, स्पिरिचुअलिटी, इनकी भी अवेयरनेस बहुत बड़ी है। We didn't have all this before. कहाँ थे लोग जो कह रहे थे हमें वर्कशॉप के लिए जाना है, हमें रिट्रीट के लिए जाना है, हम ये करना है। Now we realise कि हमें ये करना है, हीलिंग करनी है। कोई कह रहा है मुझे चक्रा हीलिंग करनी है, so we want to do all that. तो अगर हम थोड़ा सा उस तरफ अपना ध्यान रखना शुरू करें। तो चिंता हमारी कमज़ोर मन की निशानी है, उसी मन को थोड़ा सा ध्यान रखकर पावरफुल बनाएंगे, which means उसके अंदर कुछ अच्छा रोज़ डालना शुरू करें। 10-15 minute meditation, which means relaxation. Meditation जो हम सीखें आकर, ये भी एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि इतना फास्ट चलने वाला मन ये कोशिश करता है कि मैं एकदम ज़ीरो हो जाऊँ, मतलब I stop thinking. Many people I meet they say हम बैठते हैं, हमसे meditation नहीं होता। वो भी उन्होंने अपने आप को राइट ऑफ कर दिया कि हमसे meditation नहीं होता।
नहीं हो सकता।
अच्छा, क्यों नहीं होता? हम सोचना बंद ही नहीं कर सकते। लेकिन meditation डजेंट मीन सोचना बंद करना। इनफैक्ट कोशिश भी नहीं करनी चाहिए ऐसे कि बिल्कुल my mind should have no thought. How can it be कि फिफ्थ गियर में कोई चीज़ चल रही है and suddenly you are telling it stop thinking, so it won't happen. Meditation means thinking a right kind of thought, जो सही सोचना, तो वो हम थोड़ा सा सीखते हैं सेंटर पर आकर। लेकिन ये डेफिनेट है, परसेंटेज वेरी करेगा हर एक के लिए, लेकिन जो भी ये दोनों चीज़ों को अपने जीवन में डेली बेसिस पे डालना शुरू कर लेगा कि थोड़ा सा ज्ञान स्टडी करना, 10-15 मिनट मेडिटेट करना, which means right diet and exercise, उसको महीने 2 महीने के अंदर अंदर परिवर्तन दिखाई देना शुरू हो जाएगा। एंड जैसे फिर आपको चेंज दिखाई देना शुरू हुआ, आपने उसको भी अपने जीवन का एक हिस्सा बना लिया। अब हमें ये लगता है कि वो आधा घंटा हमें बेनिफिट देता है, वो आधा घंटा हमें बेनिफिट नहीं देता है, वो आधा घंटा हमें पूरे दिन को देखने का नज़रिया सिखाता है। So it's not that I am peaceful for that half an hour. No, I learn the technique to remain peaceful for the rest of the day in that half an hour. That also I have to be very careful, because many people will say, I'm very peaceful while meditating. But the whole day, वो तो stress natural है. No. Meditation, spirituality gives me the tools जिससे मेरे जीवन का सोचने का नज़रिया बदलना है। अगर वो नहीं हो रहा तो फिर मैंने अपनी स्पिरिचुअलिटी को जीवन में नहीं लाया, फिर मैंने उसको सिर्फ एक अगेन आधा घंटा फील गुड फैक्टर के लिए रखा कि ये अच्छा लगता है आधा घंटा। तो कई लोग बोलते हैं at least half an hour I am relaxed, but नहीं, हाफ एन आवर रिलैक्स नहीं, पूरा दिन I will be able to face situations in a better way.
Empowerment actually.
मतलब हर बात जो आएगी वो उसको हम एक अलग नज़रिए से अब फेस करेंगे। बात को जो साइज़ का है उसी साइज़ का रखेंगे या उससे भी उसको छोटा बना देंगे। आज हम बात को बहुत बड़ा बनाकर देखकर खुद ही डर जाते हैं। पास्ट और फ्यूचर में ना रहकर प्रेजेंट में रहने का प्रयास हम करना शुरू करेंगे तो पूरे दिन पर उसका प्रभाव पड़ेगा। तो then obviously वो मेंटल वेलबींग पे असर तो पड़ेगा ही उसका।
And I think we really need it. Doctor Sharma, अगर हम देखें कि जो एक शिवानी शुरू में बात कही कि जब तक हमारा लाइफस्टाइल इतना भाग नहीं रहा था तो मन भी उतना नहीं भाग रहा था। आज क्योंकि ज़िंदगी भाग रही है, हर रोज़ का जो काम है वो इतना भाग रहा है, मन भी भागने लग गया है। कहीं ज़रूरत इस बात की भी है कि हम थोड़े से अपने काम को भी एक ब्रेक लगाएं या स्टॉप, थोड़ा सा सरल करने की कोशिश करें,
देखिए, सिर्फ काम को ब्रेक लगाने की ज़रूरत नहीं है, काम को देखने के तरीके में बदलाव लाने की ज़रूरत है। कंप्यूटर्स जब शुरू हुए थे, पहला कंप्यूटर 286 नाम से एक था, जो कि मिनटों या घंटों में आपका कोई थोड़ा सा कैलकुलेशन <laughs> करता था।
एक छोटा सा काम कर।
और अभी आपके पास सुपर कंप्यूटर है, even on a day to day basis आप इतने फास्ट मल्टीपल प्रोग्राम्स कर सकते हैं। फ़र्क क्या हुआ कि हमने ऑपरेटिंग सिस्टम बदले, तो कुछ समय के बाद जो पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं जो कि चीज़ों को अच्छा नहीं कर सकते, हमने उनको रिफ़ाइन किया। तो हम उसी प्रकार से मन के ऑपरेटिंग सिस्टम को भी रिफ़ाइन कर रहे हैं। लेकिन दिक्कत क्या आई है कि हम उसमें मल्टीपल टास्किंग भी डाल रहे हैं, उसमें हम पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर तीनों तरह की प्रोग्रामिंग भी कर रहे हैं, उसमें हम कई तरह की चीज़ें इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं, लंबे समय तक करते रहने की कोशिश कर रहे हैं, बैटरी चार्ज पूरी उसकी नहीं होने दे रहे हैं, ज़्यादा समय के लिए यूज़ कर रहे हैं और उसको सही तरह की इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं दे रहे हैं। अगर हम अपने काम को उतना करें जितने की ज़रूरत है, उसके बाद काम से भी पैक ऑफ कर दें और माइंड में भी उसको पैकअप कर दें। दूसरा, जो चीज़ जब हो रही है उस समय उसके साथ डील करें, बाकी समय उसको साइड पे कर दें। तीसरा, एक हायर पर्सपेक्टिव में अपने जीवन को देखने की शुरुआत करें, which means कि इस समय जो हो रहा है ये मेरी ज़िंदगी पे कितना असर डालता है, क्या ये लाइफ एंड डेथ का प्रश्न है? अगर कोई चीज़ अच्छी नहीं हुई तो क्या उससे मेरी ज़िंदगी तहस नहस हो जाएगी? मेरे परिवार, मेरे दूसरे लोग, क्या ज़िंदगी रुक जाएगी? चौथा, कहीं ना कहीं इस चीज़ को ध्यान रखें कि अगर मुझे अपने किसी भी गैजेट को, और अगर हम माइंड को एक गैजेट ही समझ लें, उसको अच्छा यूज़ करना है तो उसके बीच बीच में सर्विसिंग या प्रॉपर चार्जिंग या <laughs> सब चीज़ें करवाने की ज़रूरत है, उसको मैं कितना कर रहा हूँ।
ऑयलिंग <laughs>
And lastly but possibly the most importantly, कि किस तरह से मुझे अपने गैजेट को सही प्रकार से यूटिलाइज करना है। माइंड जो है वो जिस चीज़ से डील कर सकता है एक समय में, वो उसके साथ ही डील करता है। अगर आप ज़्यादा इनपुट्स देते हैं तो वो या तो स्लो कर जाता है या ब्लिंक करना शुरू कर देता है, थोड़ी देर बाद ऑफ हो जाता है।
तो ब्लैंक हो जाता।
हम वो जो मल्टीपल चीज़ें कर रहे हैं और जो इमेजिनेटिव चीज़ें कर रहे हैं और इमेजिनरी फियर्स को लेके आ रहे हैं, कहीं ना कहीं उसे कम करना शुरू कर दें। बाकी एक जो ह्यूमन लिविंग गैजेट है उसकी एक सबसे बड़ी खासियत ये भी है कि वो दूसरों के साथ रिलेशनशिप्स में जो सकारात्मक हैं उनके साथ उसकी एनर्जीज बढ़ती हैं।
और हमने उनमें इन्वेस्ट करना कम कर दिया। हमने काम में, दूसरे आर्टिफिशियल गैजेट्स में, इनमें तो इन्वेस्ट करना शुरू किया, लेकिन जो दूसरे लोग हैं जिनसे कि मुझे मदद मिल सकती है, या जिनको मदद करके मुझे खुशी मिल सकती है, या जिनके साथ समय बिताकर मुझे अच्छा लग सकता है, और उसमें मैं सिर्फ वो जो लोग दिखते हैं उन्हीं को नहीं, जो मेरा अपने साथ रिश्ता है उसे हम कहीं भूल गए। हम अपने आप को एक काउंट करना भूल गए, भगवान को काउंट करना तो बंद ही कर दिया। तो अगर हम वो कनेक्शन को बना के रखें। इंसिडेंटली मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि आज के समय में स्पिरिचुअलिटी को साइंस मानना गलत नहीं है। स्पिरिचुअलिटी के द्वारा, स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स के द्वारा, टेक्निक्स लाइक meditation, माइंडफुलनेस के ऊपर बहुत रिसर्च हुई है and they have been found to be extremely useful. Not only meditative lifestyle जो कि राजयोगा में सिखाया जाता है कि आप किस प्रकार से सिर्फ थोड़ी देर के लिए बैठ के ही मन को ठीक नहीं करें, लेकिन मन को लगातार ठीक करते रहने के तरीके अपनाएं, सोच को बदलने के तरीके अपनाएं। तो वो जो चीज़ें हैं उसके ऊपर बहुत शोध इस समय चल रही है। कई स्टडीज़ भी सामने आई हैं जिनमें कि एंग्जाइटी को कम करने के, स्ट्रेस रिलेटेड डिसऑर्डर्स को कम करने के बहुत अच्छे उनके नतीजे सामने आए हैं। Simple techniques like slowing down, slowing your breath, अपनी ब्रीदिंग को डीप करना, अपनी ब्रीदिंग को स्लो करना, माइंड इधर उधर भाग रहा है उसे बड़े प्यार से वापस लाना, जो कि एक meditation का प्रिंसिपल हो सकता है। कुछ देर के लिए अपने रिश्ते को अपने साथ और उस समय के लिए थोड़ा सा बढ़ाना, और जो पावर हाउस है God, उसके साथ कनेक्ट करना, और अपने थके हुए शरीर और मन को थोड़ी सी एनर्जी देना। तो ये एक बहुत आसान से तरीके हैं जिनके द्वारा हम इस मन की बढ़ती हुई स्पीड को और जो एंग्जाइटी है उसको थोड़ी सी ब्रेक्स लगा सकते हैं,
I think मन की ऊर्जा को भी वापस हम ला सकते हैं उससे।
ऊर्जा को वापस ला सकते हैं। उसके द्वारा जो फिजिकल या मेंटल डैमेज हुई है उसको बेटर कर सकते हैं, उसको आगे के लिए बदलने के हिसाब से अपनी सोच को और एंग्जाइटी के एपिसोड्स को फ्यूचर में लाने में कम कर सकते हैं। और क्यों हम हमेशा भागा दौड़ी करते रहें, क्यों उसकी स्पीड को इतना बढ़ाते रहें ज़िंदगी की कि कहीं ना कहीं वो हम उसे सस्टेन नहीं कर पा रहे हैं। कभी ना कभी हमें ज़िंदगी में बीच बीच में एटलीस्ट स्लो डाउन करना ज़रूरी है, क्योंकि ये शरीर की मांग है।
और उस स्लो डाउन में ही ज़िंदगी का मज़ा है। उसी में आप चीज़ों को अच्छे रूप से देख सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि आप चलते चलते दूसरों के साथ बैंड वैगन से उतर गए। It just means कि आपने ज़िंदगी के महत्व को पहचाना, और अगर हाई स्पीड पे चल रहे हैं तो साइड की सीन्स तो दिखती नहीं है ना। तो उन सब के लिए भी हमें कभी कभी स्लो डाउन करना बहुत ज़रूरी है, ज़िंदगी का हिस्सा बना लेना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो नहीं करते तो फिर एंग्जाइटी जो है वो बढ़ती रहती है और एक स्टेज के बाद वो आउट ऑफ कंट्रोल स्पिन कर जाती है, और जब वो उस मकाम पर पहुंच जाती है उसे पैनिक अटैक्स कहा जाता है।
Okay, it's like a heart attack.
Panic attack के सारे सिम्टम्स जो हैं वो एक तरह से व्यक्ति को ऐसे लगते हैं जैसे हार्ट अटैक के हैं।
ओके.
कुछ ही सेकंड्स के अंदर बहुत ज़्यादा घबराहट, दिल की बहुत तेज़ धड़कन होना, बहुत ज़्यादा सांस का तेज़ चलना, पसीने आना, हाथ पैर ठंडे होना, चक्कर आना, ऐसे लगना कि वो अभी गिर जाएंगे, कोलैप्स कर जाएंगे। ज़्यादातर लोग फटाफट इमरजेंसी रूम में, इमरजेंसी में पहुंचते हैं और वहाँ पे जाके उनके टेस्ट होते हैं। कुछ लोग वहाँ पे 24 घंटे के लिए आईसीयू में रहते हैं, कई लोगों का नेक्स्ट एंजियोग्राम होता है, पता लगता है सब कुछ नॉर्मल है। अनफॉर्चुनेटली इसी समय उनको कह देते हैं कि आपको कुछ नहीं है,
because actually heart का नहीं हुआ।
हार्ट का कुछ नहीं है, पर है तो सही, उसके लिए वो वहाँ पहुँचा।
हाँ, कुछ तो हुआ था। हाँ,
अब उनके दिमाग में एक और तरह के विचार चलने शुरू होते हैं कि कुछ है पर डॉक्टर को भी पता नहीं लगा, तो ये नेक्स्ट time आएगा। और ज़्यादातर लोग अब उसके बाद फियरफुल होके किसी को साथ रखना शुरू करते हैं।
फियर हो जाता।
कहीं जाते हैं तो गाड़ी में भी साथ हो, फिर कुछ जगह पे मान लीजिए ट्रैफिक में वो फंस गए तो उनको ये डर लगना शुरू हो जाता है कि अगर फंस गए और ट्रैफिक जाम से आगे नहीं जा सकते तो हॉस्पिटल कैसे पहुंचेंगे, मुझे कुछ हो ना जाए। और फिर कई लोगों के लिए दौर शुरू होता है जहाँ पे इन्वेस्टिगेशंस पे इन्वेस्टिगेशंस, एक से दूसरा डॉक्टर, या वो सिर्फ उतना दूर जाएंगे जितना दूर उन्हें लगता है आसपास कोई हॉस्पिटल है या घर का कोई व्यक्ति साथ में हो।
तो एक वो एक्चुअली क्योंकि पता नहीं चल पाया, डायग्नोज नहीं हो पाया, तो एक घबराहट मन में ही बैठ गई कि कुछ तो है पर क्या है ये नहीं पता।
एक तो ये, और दूसरा जब वो अटैक आता है तो उस समय में उस व्यक्ति को एक्चुअली ऐसे लगता है जैसे हार्ट की कोई प्रॉब्लम है, और उसे ये लगता है कि इस बार नहीं हुई तो नेक्स्ट time ज़रूर होगी।
हाँ,
और अगर नेक्स्ट time डॉक्टर के पास पहुंचने से पहले कहीं हो गई, वो आमतौर पे शहर से बाहर निकलना बंद कर देते हैं कि उनको लगता है कि रास्ते में अगर कुछ हो जाएगा तो क्या होगा, या काम पे जाना बंद कर देते हैं, उन्हें लगता है कि अगर कुछ रास्ते में हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। एंड then slowly कई लोग जो हैं वो अपने काम को छोड़कर या अपने नॉर्मल ज़िंदगी को छोड़कर सिर्फ हॉस्पिटल्स या डॉक्टर्स के चक्कर लगाते हुए एक बहुत डर भरी ज़िंदगी जो है वो जीनी शुरू कर देते हैं। और उसमें अल्टीमेटली जो कि एक्चुअल हार्ट डिजीज़ और इसके बीच के फ़र्क जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि अगर ये आया और बिना किसी हार्ट की बीमारी के डायग्नोज हुए और हार्ट की दवाई के बिना ठीक हो गया, तो ऑब्वियसली ये हार्ट डिजीज़ नहीं है, ये सिर्फ एंग्जाइटी है। और एक्चुअली उसको दूसरा एक तरीका लेने का ये है कि मैं जब उस समय पूरे सिम्टम्स के साथ था, उस समय एक बार में पूरा चेक हो गया, जब वो नॉर्मल निकला है तो बाकी time पे तो कुछ होना नहीं है।
नहीं, और एक बात है कि चलो मेरे को हार्ट की प्रॉब्लम नहीं है, बट कुछ तो प्रॉब्लम है, चाहे फिजिकली मैनिफेस्ट नहीं हुई, लेकिन समवेयर उसका कोई तो ट्रीटमेंट तो होगा।
नहीं, ट्रीटमेंट तो है, लेकिन ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले डॉक्टर द्वारा एक्सेप्टेंस और कम्युनिकेशन, और फिर व्यक्ति द्वारा और परिवार द्वारा उस चीज़ की एक्सेप्टेंस कि एंग्जाइटी है,
तो फिजिशियन के पास ना जाके मे बी एक मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जाने की ज़रूरत है।
होना यही चाहिए।
Because see again I am living in that, because आपने कहा कि जब उसको अटैक पड़ता है तो वो तो बड़ा रियल अटैक है, where that person goes through that trauma of attack.
real Attack है, रियल सिम्टम्स हैं, लेकिन उसका ओरिजिन जो है वो हार्ट नहीं है, सिर्फ उसका एंड ऑर्गन जिसको कह सकते हैं हार्ट है। मैसेज यहाँ से जा रहा है पूरे शरीर में और पूरे शरीर में वो सिम्टम्स हो रहे हैं। और उस समय एक्चुअली सही अगर व्यक्ति को गाइडेंस मिले तो ऐसे एपिसोड के बिल्कुल बाद उसे एक मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जाना चाहिए या साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए, जो उसके इस फियर को रिकग्नाइज करके उसको सांत्वना दे सके। कुछ केसेस में मेडिसिन्स की भी कुछ देर के लिए ज़रूरत होती है ताकि जो इतनी ज़्यादा एंग्जाइटी है उसको कम किया जा सके, नहीं तो यही पैनिक अटैक्स फिर सिचुएशंस में फोबिया का रूप धारण कर लेते हैं, उसे सिचुएशन से डर लगना शुरू हो जाता है।
Because recognising सिचुएशन क्या जिंदगी से ही डर लगने लग गया, because he is really constantly in fear कि मुझे कभी भी अटैक आ सकता है and nobody knows what it is,
और आमतौर पे परिवार वाले भी उसके साथ में इस प्रक्रिया में शामिल हो जाते हैं या वो डर जाते हैं।
कि कुछ होना नहीं है।
कई लोग डर जाते हैं कि शायद ये छोटा हॉस्पिटल था, शायद पूरी इन्वेस्टिगेशंस नहीं हुई, बड़े स्पेशलिस्ट के पास जाओ और ज़्यादा इन्वेस्टिगेशंस करवाओ।
ईसीजी में कुछ नहीं आता है, पहली बार नहीं आता है अटैक में, ये भी बातें बोलते हैं।
हाँ, मतलब कई चीज़ें जो हैं उसके साथ जुड़ जाती हैं। मैं ये कहूँगा कि परिवार वालों का और ख़ास तौर पे डॉक्टर का ये फ़र्ज़ बन जाता है कि इस चीज़ की सस्पिशन को रखें। अगर ऐसे सिम्टम्स हो रहे हैं तो उस व्यक्ति को उस समय डर में जाने की बजाय उसकी मदद करके उसकी एंग्जाइटी को कम करने के तरीके सुझाएं।
और उसके लिए एक मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के पास जाना ज़रूरी है।
या वो खुद अपने आप कर सकता है?
उसको मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट के साथ मिलकर और परिवार के साथ मिलकर उसको इस स्थिति को फेस करने की मदद करने की ज़रूरत होती है। अगर बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी है तो कुछ दवाइयों के साथ साथ, काउंसलिंग के साथ साथ, और किस तरीके से उन सिचुएशंस को वो पहले ही समझ के या अवॉइड कर सकता है या उस सिचुएशन में रोज़ जी के उसके ऊपर काबू पा सकता है।
Sister Shivani, here I think spirituality and the counsellor अगर हम कहें या spiritual healer also can be a big help.
या because fear जो बैठ गया ना वो निकलना इम्पोर्टेंट है। तो अगर हम डॉक्टर के पास जाते हैं, even if there is nothing wrong, हम नॉलेज तो लेकर आएंगे ना कि instead of living in that fear कि फिर हो सकता है, हुआ तो मुझे कैसे करना है, क्या करना है। See, we are only one step away from knowledge and that is one step away from healing. तो अपने आप गेस वर्क ना करें, इंटरनेट पे जाके सर्च करके खुद आंसर्स ढूंढने की कोशिश ना करें, because फिर हम आंसर्स ढूंढने की बजाय बहुत सारे और क्वेश्चंस क्रिएट हो जाएंगे। You know, we don't get the right information when we don't know the right issue. तो अगर हम जाते हैं, 5 मिनट बात करके आते हैं, हमें कितनी सारी बातें पता चल जाती हैं। एक, क्या हुआ था, सेकंड, आगे के लिए मुझे क्या ध्यान रखना है। इतनी सी इन्फॉर्मेशन हमारे और हमारे पूरे परिवार के माइंड को एट ईज़ कर देगी। एंड when हम एट ईज़ हो जाएंगे तो ऐसे एपिसोड फिर से होने का चांस ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। Even if we brush it aside, subconscious mind में it will be there.
And I think वो जो मूल था एंजाइटी करने की जो मेरी टेंडेंसी थी वो तो खत्म हुई नहीं, वो तो फिर अटैक हो सकता है।
हाँ, वो तो गई। उस एंग्जाइटी के साथ अब एक और एंग्जाइटी आ गई है। सी, एक फियर क्या ये हार्ट का था, अच्छा इवन अगर कार्डियोलॉजिस्ट ने कह दिया नहीं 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 है, आपने 4 से पूछ लिया नहीं है, फिर भी क्योंकि वो हुआ था तो जिसने एक्सपीरियंस किया है वो सबके साथ बात सुन सकता है, लेकिन अपने एक्सपीरियंस को डिनाई नहीं कर सकता ना। भले आप कह रहे हो मुझे नहीं, लेकिन मुझे पता है मुझे क्या हुआ था उस time. So the mind has to be put at ease, otherwise existing anxiety and now this new one anxiety, तो फिर चांस बढ़ जाएगा होने का। So again we are that one step away. अपनी हीलिंग खुद कर सकते हैं, सिर्फ जाएं डॉक्टर के पास, 5 मिनट नॉलेज लें, अपने मन को शांत करते हैं। And plus we also learn कि आगे के लिए हमें अपना कैसे ध्यान रखना है। कई बार हम स्पिरिचुअल काउंसलिंग के लिए भी जाते हैं, कि जीवन की कोई इश्यूज़ है अगर, उसकी भी काउंसलिंग। कई देखो क्या होता है, हम लोग ज़्यादातर बातें जो करते हैं ना अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स से करते हैं। सपोज़ मुझे रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है, मुझे घर पे कोई प्रॉब्लम है, Families and friends is very good, but कई बार वो एक डिटैच्ड पर्सपेक्टिव नहीं दे सकते।
थर्ड जो एस्पेक्ट है।
हाँ, एक डिटैच्ड पर्सपेक्टिव, क्योंकि हम जिससे भी शेयर करते हैं उसका या तो हमारी तरफ बायस है, अटैचमेंट है, या if I am talking about my husband तो उनका उसकी तरफ है। I don't get a detached perspective. तो समटाइम्स स्पिरिचुअल काउंसलिंग हमें एक बहुत detached perspective, and most important spiritual counselling हमें ये बताता है कि मुझे क्या करना है। जब हम आपस में बात करते हैं ना, फ्रेंड्स एंड फैमिली, सपोज मैं आपसे बात करूं कि ये मेरे साथ ऐसे कर रहे हैं, ये मेरे साथ ऐसे कर रहे हैं, आप मेरी बात सारी सुन लेते हैं तो मुझे अच्छा लगता है आपको बताना, एंड ऑफ कोर्स मेरे मन का बहुत कुछ निकल आता है बाहर। लेकिन उसके बाद आप क्या करते हैं, आप कहते हैं अच्छा वो ऐसे कर रहे हैं, चल कोई बात नहीं ना, छोड़ना ऐसे। That doesn't give me solution. लेकिन एक स्पिरिचुअल काउंसलर मुझे ये बताएगा कि मुझे मेरे कौन से संस्कार पर, सोचने के तरीके पे वर्क करना है, जिससे I will go back to that situation in a different way, in a more powerful way. तो mental health expert for the ailment, and अगर उसके साथ साथ हम स्पिरिचुअल सोल्यूशन भी ढूंढे अपने उस जीवन की प्रॉब्लम का, mind will be at ease absolutely.
And in fact,
इसी में एक और चीज़, स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव इन काउंसलिंग, कि एक एपिसोड हुआ, सिम्टम्स हुए एक्चुअली, उसको हमने नाम दिया, व्यक्ति ने नाम दिया कि शायद हार्ट की प्रॉब्लम। डॉक्टर ने देखा, इन्वेस्टिगेशन दी, उसने कहा हार्ट की नो प्रॉब्लम, लेकिन अभी जैसे सिस्टर शिवानी ने कहा कि क्वेश्चन मार्क रहता, वो अटैक हुआ और वो उसके बाद ख़त्म हो गया, उसके बाद आप ठीक हैं, नॉर्मल हैं, सर्वाइव किए हैं। तो ये एक हायर पर्सपेक्टिव कि मेरे लिए ये एक मौका था समझने का कि मैं अंदर किसी ऐसे टर्मोइल से गुजर रहा हूँ या मेरे अंदर एक बेसलाइन एंजाइटी है जो किसी खास समय पर ट्रिगर ऑफ हो गई। क्या चीज़ें हैं मेरी ज़िंदगी में उस समय जो फिर से ना हो, क्या चीज़ें हैं जिनको मैं ठीक करूं, वो मुझे एक तरह से मौका देता है ये वाला एपिसोड, ये समझने का और आगे जाके ठीक करने का। और क्योंकि अगर हुआ और कुछ नहीं हुआ तो इसका मतलब मेरी ज़िंदगी अभी और चलने वाली है। एक दूसरा तरीका है उस चीज़ को सोचने का कि अगर कुछ होना था तो सड़क पर चलते चलते भी हो जाता, पर ये सब हो गया, मैं हॉस्पिटल पहुंच भी गया, सब टेस्ट भी हो गए, नॉर्मल है। Now let me start looking कि मैं इसको आगे के लिए अवॉइड कैसे कर सकूं।
It can be a warning signal actually, कि I need to.
It is a warning signal. और वहाँ पे फिर फैमिली इसमें फंस जाने की बजाय उस व्यक्ति को सपोर्ट करने के लिए या जो भी इश्यूज हैं उनको सॉल्व करने के लिए उसकी मदद कर सकती
वेरी ट्रू. और ये एक्चुअली मैक्सिमम लोग इसे इतने डिसहार्टेंड हो जाते हैं कि मुझे ना हार्ट की प्रॉब्लम निकली ना कोई और प्रॉब्लम निकल रही है, तो ये जो कन्फ्यूजन है इसी में ही हमारा पूरा जो एस्पेक्ट है वो ख़त्म हो जाता है। But I think we really need to understand कि अगर ये पैनिक अटैक है जिसके सिम्टम्स मैंने अनुभव किए, तो उसके नीचे जो बेसलाइन एंग्जाइटी है उसको मुझे कैसे वाइंड अप करना है। Doctor Awadhesh Sharma, sister Shivani, thank you so much आज की पूरी बातचीत के लिए।
Om Shanti.
Om Shanti.
Om Shanti.
Daily meditation is not only to experience peace during that time, but to reprogram our belief systems, channelize our thoughts, and prepare how we are going to be the entire day. Meditation energizes us to be peaceful in the toughest of situations. To replenish mental energies, pack up your mind about work once the task is done. Deal only with that what is happening in the present and keep other things aside mentally. Look at your life with a higher perspective and avoid multitasking. Spiritual principles and techniques of meditation have been scientifically proved to reduce anxiety and stress disorders. Slowing down your mind, slowing your breath, connecting to the supreme power, and then energizing your mind and body enhances healing. Anxiety, if not healed, goes on increasing and at one stage spins out of control, which is a panic attack. Within a few seconds, getting panicked, increased heartbeat, heavy breathing, sweating, hands and feet going cold, feeling dizzy are the symptoms of a panic attack. Counseling is best done by someone who is detached from us and from the people and situation because of whom we are creating anxiety. If we go through a panic attack, it gives us a signal to understand our baseline anxiety. Instead of fearing the attack, let us start resolving issues embedded in our minds so that we will always lead a mentally and physically healthy life.
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga meditation center, write to us on awakening@pmtv.in or call us on 09999 559 660.
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.